नमस्कार आप देख रहे हैं नेशन न्यूज मैं हूँ आपके साथ खुस्वू सांगवी केंद्रिय मंत्री रामविलास पासवान के निधन के बाद पूरे देश में सोक की लहर है। उनके निधन के बाद राज्किये सोक रखा गया और संसद और राष्ट पदी भवन का तिरंगा जो है वो जुका दिया गया है। आपको बता दे कि बीते दिनों यानि गुरुबार को रामविलास पासवान का निधन हो गया। पिछले कई दिनों से वो लगतार बिमार चल रहे थे और दिल्ली के एस्पताल में वो भरती थे जहां उनकी निधन हो गया। आपको बताते कि इस बात की चानकारी खुद चिराग पासवान ने अपने ट्वीटर के जड़िये जहां उन्होंने एक तस्वीर बहुत ही जादा भावुक तस्वीर सेर किया जिसमें चिराग पासवान अपने पापा को गले लगाए हुए और दोनों हस्ते हुए नजर आ रहे थे और उन्होंने लिखा था मिस्यू पापा आप जहां भी है अप मेरे साथ हैं। उनके पासवान जी के साथ कंधे से कंधा मिला कर चलना एक अविश्वस्निय अनुभव रहा मंत्री मंदल की बैठकों के दौरान उनके हस्तचे वहारिक थे राजनितिक ज्यान राजी कौसल से लेकर शासन के मुद्दों तक वह प्रतिभास साली थे उनके परिवार और समर्थको के प्रति समवेदना सांती इसके आगे उन्होंने दूसरे टूइट में लिखा कि राम बिलास पासवान जी ने कड़ी मेहनत और डृड संकल्प के जड़िये राजनिति में कदम रखा एक यूबा नेता के रूप में उन्होंने आपातकाल के दोरान अत्याचार और हमारे लोगतंत्र पर हमले का विरोध किया वह एक उतक्रिष्ट सांसद और मंत्री थे जिनोंने कई नीतिगत छेत्रों में स्थाई योगदान दिया इसके बाद तेजस्वी आदब ने अपने टूइट में लिखा कि नयाय प्रिये राज नीती और दलित वंचित चेतना के मजब पर्थिप सरीन इपार्टी काडियाले में रखा जाएगा और जितने भी वहां कारी करता है और जो तमाम नेता है रोजपा के वह समवेद्ना व्यक्त करने के लिए वहां मौजूद रहेंगे चानकारी अबही बील रही है कि जो आलम विलास का पर्थिप सरीन इंगी अलती